प्रधानमंत्री का चेहरा आपको टीवी पे दिखता है ना? दिखता है ना? दिन भर दिखता है ना? जहां देखो नरेंद्र मोदी का चेहरा, क्या आपको लगता है ये फ्री में होता है क्या? ये मुफ्त में होता है क्या? इसके पैसे कहां से आते हैं? मोदी का चेहरा टीवी पे डालने के पैसे कहां से आते हैं, आप मुझे बताओ। मैं आपको बताता हूं, मैं आपको बताता हूं। अदानी, अंबानी, हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योगपतियों को वो आपकी जमीन देते हैं, आपका धन छीन के देते हैं, और फिर वो लोग नरेंद्र मोदी का चेहरा टीवी पे डालते हैं। कभी आपने नरेंद्र मोदी को किसान से गले लगते हुए देखा है? देखा कभी? कभी मजदूर के हाथ पकड़ते हुए देखा है कभी? ना। अंबानी अदानी से गले मिलते हुए देखा टीवी पे? हाँ। तो ये सरकार चल रही है 10-15 उद्योगपतियों की, और जो हमारे सरकारी कर्मी हैं उनका पेंशन छीना जाता है। सरकारी कंपनियों को एक के बाद एक ये उन्हीं 15-20 लोगों के हवाले कर रहे हैं। और जहां भी नरेंद्र मोदी जाते हैं कहते हैं भैया मैं तो किसानों की लड़ाई लड़ता हूं, मजदूरों की लड़ाई लड़ता हूं, गरीब लोगों की लड़ाई लड़ता हूं, आदिवासियों की लड़ाई लड़ता हूं। छत्तीसगढ़ में 2500 रुपए धान के मिलते हैं। मैं आपको स्टेज से सीधा बता देता हूं, चुनाव के बाद गठबंधन की सरकार बनेगी, झारखंड में 2500 रुपए मिलेंगे धान के लिए। और जैसे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, कर्नाटक, पंजाब में किसानों का कर्जा माफ हुआ था, वैसे ही 2 लाख रुपए तक का कर्जा यहां भी हम माफ करके दिखा देंगे। लो। और जिसकी भी जमीन, अच्छी तरह आप सुनिए, जिसकी भी जमीन उससे छीनी गई है उनको सही कॉम्पेंसेशन Congress पार्टी और गठबंधन की सरकार दिलवाएगी। और जमीन अधिकरण बिल जो है, जमीन अधिकरण बिल जो है, उसको जैसे हमने छत्तीसगढ़ में लागू किया, मध्य प्रदेश में लागू किया, राजस्थान में लागू किया, वैसे ही हम उस बिल को यहां पे लागू करके दिखा देंगे। और आपकी जमीन, आपकी जमीन बिना पंचायत, भैया ठहर जाओ, आपकी जमीन बिना पंचायत से पूछे नहीं छीनी जाएगी और जिन लोगों ने आप पे गोली चलाई है उन पर कार्रवाई की जाएगी। मैनिफेस्टो में हमने साफ लिख दिया है, जैसे छत्तीसगढ़ में हमने 27 परसेंट रिजर्वेशन दिया, वैसे ही हम झारखंड में 27 परसेंट रिजर्वेशन देके आपके हवाले करने जा रहे हैं। यहां युवा खड़े हैं, आप मुझे बताओ, नरेंद्र मोदी ने कहा था दो करोड़ युवाओं को रोजगार दूंगा, आपके चीफ मिनिस्टर कहते रहते हैं, क्या यहां किसी को रोजगार मिला है? नहीं भैया, ठीक से नहीं सुनाई दिया, जोरों से जरा, मिला है? हाँ ना? नहीं। मेक इन इंडिया हो गया? एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, सब फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं। जो पहले बनता था वो भी बंद हो गया। और बेरोजगार युवा एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में दौड़ता रहता है, रोजगार ढूंढता है, कुछ नहीं मिलता। चुनाव के समय हमने कहा था हम न्याय योजना लाएंगे, सीधा का सीधा हम गरीब लोगों के जेब में पैसा डालेंगे, बैंक अकाउंट में। ठीक है, मोदी जी चुनाव जीते, न्याय योजना हम ला नहीं पाए। हम यहां आपसे झूठ नहीं बोलेंगे, दो करोड़ युवाओं को रोजगार दिलवा देंगे, झूठ नहीं बोलेंगे। मगर एक बात बता रहा हूं, जो भी सरकारी रोजगार, जो भी सरकार में वैकेंसीज हैं, उन वैकेंसीज को हम भर के आपके हवाले कर देंगे। मगर मेन बात यह है, झारखंड गरीब नहीं है। मैंने पहले छत्तीसगढ़ में कहा था, छत्तीसगढ़ गरीब नहीं है, छत्तीसगढ़ के लोग जरूर गरीब थे, मगर छत्तीसगढ़ गरीब नहीं है। और मैं यहां स्टेज से कह रहा हूं, झारखंड के लोग जरूर गरीब हैं, मगर झारखंड गरीब नहीं है।
और जो सरकार यहां बनेगी वो जो आपका धन है, जंगल, जमीन, जल, जो आपका है वो हम आपको वापस देने का काम करके आपको दिखा देंगे। यहां पे कोई 10-15 उद्योगपतियों की सरकार नहीं चलने वाली। यहां पे झारखंड के गरीब लोगों की, युवाओं की, किसानों की, मजदूरों की सरकार चलेगी। देश में नफरत का माहौल बना रखा है। जहां भी जाते हैं BJP के लोग, लोगों को बांटते हैं, मारते हैं, दबाते हैं, पीटते हैं। ऐसे देश नहीं चल सकता। और पूरे देश को दिखाई दे रहा है, जितनी नफरत देश में फैलेगी उतनी ज्यादा बेरोजगारी देश में फैलेगी, जितनी ज्यादा नफरत फैलेगी उतने उद्योग बंद होंगे, उतनी इकोनॉमी डाउन जाएगी। हमारे समय में अर्थव्यवस्था तेजी से आगे दौड़ती थी, हम सबको लेकर चलते थे, हर धर्म के व्यक्ति को, हर जात को, गरीब को, अमीर को एक साथ लेकर हम एक हिंदुस्तान को आगे ले जाते थे। दुख की बात है कि जो हिंदुस्तान की सबसे बड़ी शक्ति थी, हमारी अर्थव्यवस्था, पूरी दुनिया में इसके बारे में बोला जाता था। बाकी दुनिया के देश हिंदुस्तान की ओर देखते थे, कहते थे भैया हिंदुस्तान क्या कर रहा है पता लगाओ, उनकी नकल करनी है। बड़ी तेजी से आगे दौड़ रहे हैं। आज पूरी दुनिया हिंदुस्तान की ओर देखता है और कहता है बलात्कार का कैपिटल बन गया हिंदुस्तान। जहां देखो, जहां देखो महिलाओं को मारा जाता है, रेप कैपिटल बन गया है। नरेंद्र मोदी का उत्तर प्रदेश में एमएलए है, उसने महिला का बलात्कार किया, नरेंद्र मोदी ने एक शब्द नहीं बोला। लड़की का एक्सीडेंट करवा दिया लोगों ने, नरेंद्र मोदी ने एक शब्द नहीं बोला। और जहां देखो हर प्रदेश में बिना डरे महिला बाहर नहीं निकल सकती। और दिन भर प्रधानमंत्री कहते हैं मैं महिलाओं की रक्षा करता हूं। कैसी रक्षा कर रहे हो आप?
उत्तर प्रदेश में जला दिया जाता है, कहीं गोली मार दी जाती है, कहीं रेप कर दिया जाता है, प्रधानमंत्री के मुंह से एक शब्द नहीं निकलता। जैसे वो किसानों की रक्षा करते हैं गोली मारकर, वैसे ही वो महिलाओं की रक्षा कर रहे हैं। आज ये हिंदुस्तान की सच्चाई है। और मैं आपको सीधा बता देता हूं, गरीबों के बिना यह देश नहीं चला जा सकता, किसान के बिना यह देश नहीं चला जा सकता। ये पंद्रह बीस उद्योगपति इस देश को नहीं चला सकते, इस देश को आगे नहीं बढ़ा सकते। जरूर टीवी पे इनका कंट्रोल है, टीवी पर नरेंद्र मोदी का चेहरा दिखा सकते हैं, दिन भर दिखा सकते हैं, मगर देश को आगे नहीं बढ़ा सकते। देश को आगे हिंदुस्तान का किसान ले जाता है, युवा ले जाता है, छोटा दुकानदार ले जाता है, मजदूर ले जाता है, छोटे बिजनेस वाले ले जाते हैं। उद्योगपतियों की जगह है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उनकी जगह नहीं है, है, और उनको जगह मिलनी चाहिए। मगर अगर आप तीन लाख पचास हजार करोड़ रुपए पंद्रह लोगों का माफ कर सकते हो तो आप झारखंड के किसान का कर्जा माफ कर सकते हो, और आपको करना ही पड़ेगा। अगर आप उनका टैक्स माफ कर सकते हो तो फिर आपको झारखंड के किसान, छोटे दुकानदार का, किसान का भी टैक्स माफ करना ही पड़ेगा। दो हिंदुस्तान नहीं बनने देंगे हम। ये एक अमीरों का हिंदुस्तान, मर्सिडीज वाला हिंदुस्तान, नरेंद्र मोदी के सपने वाला हिंदुस्तान, और दूसरा किसानों का, मजदूरों का, गरीबों का, आदिवासियों का, दलितों का, अल्पसंख्यकों का हिंदुस्तान। हमें दो हिंदुस्तान नहीं चाहिए, हमें एक हिंदुस्तान चाहिए, और उसमें सबको इज्जत मिलनी चाहिए। कभी आपने सुना यहां पे छह किसानों को मारा गया, गोली मारी उनको, क्यों मारी? उनसे जमीन छीनी जा रही थी। सही बात है, सुना आपने? सुना ना? कभी आपने सुना है कि किसी उद्योगपति से उसकी जमीन छीनी गई और जब उसने मना किया उसको गोली मारी गई? कभी सुना है? मैंने तो कभी नहीं सुना। मगर किसान अपनी आवाज उठाता है, दो मिनट में पुलिस वाले उसको गोली मार देते हैं। आदिवासी आवाज उठाता है, दो मिनट में पुलिस वाले गोली मार देते हैं। गरीब व्यक्ति आवाज उठाता है, दो मिनट में गोली मार देते हैं। मगर हिंदुस्तान के अरबपति जो चाहते हैं दिन भर लेते रहते हैं। इससे प्रगति नहीं होने वाली। और आपने देख लिया, आपने देख लिया क्या हुआ पिछले पांच सालों में। अब आप गठबंधन को समर्थन दीजिए, किसानों का कर्जा माफ होगा, दो हजार पांच सौ रुपए प्रति क्विंटल मिलेगा और सत्ताईस परसेंट आरक्षण होगा। मैं आपको गारंटी करके यहां से कह रहा हूं।
आप सब आए, इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी, इसके लिए आप सबको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं जानता हूं, हाँ क्या, और जो सरकारी कर्मी है उनका जो पेंशन छीना गया है, हमने आपकी आवाज सुनी है। आंगनबाड़ी में जो महिलाएं दिन भर काम करती हैं, आपकी आवाज भी हम सुनेंगे और आपकी भी हम पूरी मदद करेंगे। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।
बहुत बहुत धन्यवाद। एक मिनट।